हेलो एवरीवन, अगर आपको यार एग्जाम से थोड़ा सा डर लग रहा है, थोड़ी सी टेंशन हो रही है, खुद पे अगर आपको डाउट आ रहा है, उतना मन नहीं लग पा रहा है अगर पढ़ाई में, तो ये वीडियो आपके लिए है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि यार मैं अपना बेस्ट नहीं दे पा रहा हूँ रोज, तो ये वीडियो आपके लिए है, है ना। पहली बात तो ये बहुत नॉर्मल है यार, इतने सारे बच्चों का भी हमारे पास फ़ोन आ रहा है, मैसेजेस आ रहे हैं कि सर अगर हमारा नहीं हुआ तो पापा बहुत डांटेंगे, कि सर अगर हमारा उतना अच्छा नहीं हुआ, इतनी हमारी रैंक नहीं आई, तो फिर जो हमने पूरे साल मेहनत करी उसका क्या होगा। तो ऐसे बहुत सारे मतलब पता नहीं उल जलूल अलग अलग तरीके के डाउट्स अभी इस टाइम पे हमारे मन में आते रहते हैं, है ना। तो अब किया क्या जाए इनका? देखो इसके साइड इफेक्ट्स क्या होते हैं। मान लो हमको कोई एक बहुत बुरा सा विचार आया कि यार हमारे तो पापा बहुत डांटेंगे जब हमारे नंबर नहीं आएंगे, तो इस चक्कर में जिस टाइम पे आप वो 10 मिनट में शायद केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ के वो 4 कंपाउंड याद कर सकते थे, उस 10 मिनट में आपने कुछ नहीं किया। किताब सामने पड़ी है पर आप किताब के सामने हो ही नहीं, आपका दिमाग तो कहीं और है, एक बहुत हाइपोथेटिकल सी चीज सोच रहा है जो अब तक हुआ भी नहीं है, उसको प्रिडिक्ट कर रहा है कि यार मेरे एग्जाम में नंबर नहीं आएंगे। आपने अपने दिमाग को क्या बोल के रखा है, यार तेरे एग्जाम में नंबर नहीं आएंगे। एक वीडियो में पहले मैंने बताया था संशय आत्मा विनश्यति, जो भी खुद पे डाउट करता है उसका विनाश तय है। आप वही काम फिर से कर रहे हो, ठीक है। उस 10 मिनट में जब मैं एक्चुअली में पढ़ सकता था, उस 10 मिनट में तो मैंने अपने विचारों की मन की बातों में आके वो पूरा का पूरा time वेस्ट कर दिया। मैं करता क्या हूं, दोस्त को फोन मिला लूंगा, या किसी टीचर को मैं बात कर लूंगा, या मैं कुछ सोशल मीडिया पे देख लूंगा, या मैं कहीं बाहर चला जाऊंगा। तो जो मेरा पूरा फ्लो बन रहा था ये फालतू की चीजों के कारण मेरा वेस्ट हो गया, है ना। करना क्या है इसका यार, देखो अब अगले जो भी आपके पास जितने भी दिन बचे हैं ना, उतने दिनों में आपको एक बार बताए कि ये time वापस नहीं आएगा। आप चाहे कुछ भी सोचो, कुछ भी करो, पर ये time वापस नहीं आएगा। तो अब जितने भी मिनट, जितने भी घंटे, जितने भी दिन आप वेस्ट कर रहे हो, डायरेक्टली आपके मार्क्स को कम कर रहे हैं। आपने 1 घंटा वेस्ट किया, ये गए आपके 4 मार्क्स। आपने पूरा एक दिन वेस्ट कर दिया, ये गए आपके 20 मार्क्स। और आपको पता है कि यार ऐसे एग्जाम्स में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में 4 मार्क्स, 20 मार्क्स ये आपकी 10, 20, 30, 40 हजार रैंक तक इधर की उधर खिसका सकते हैं। तो जो आपको डर है ना, जिस डर के कारण आप बीच बीच में ऐसे पढ़ना छोड़ देते हो, उसी डर को आप सच करने जाओगे, है ना, ठीक है। और इससे होता क्या है कि आपका खुद के अंदर कॉन्फिडेंस कम होता है, क्योंकि आप अपने दिमाग को तो क्या बोल रहे हो, आप यही तो बोल रहे हो नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, कम आएंगे, ऐसा होगा, पापा डांटेंगे, ये वो, मम्मी डांटेगी, ये सारी चीजें आप कर रहे हो, ठीक है। होता क्या है, JEE Mains में मैं या फिर किसी भी एग्जाम को मैं दे रहा हूं, मैं उसमें गया, पहला क्वेश्चन टफ आया, मेरे से नहीं बना, दिमाग क्या बोलेगा, अबे देख मैंने बोला था ना, तेरे को तो आता ही नहीं है, तू तो डिजर्व ही नहीं करता है, तेरे को तो डांट लगेगी ही सही। यार ये भी तो हो सकता है ना, टीचर ने पहला क्वेश्चन एक्सेप्शनली टफ बना दिया हो, या पहला क्वेश्चन उस सेक्शन में से आ गया हो जो आपका पूरा वीक है, ठीक है। पर दाल में कंकड़ है, आप सिर्फ कंकड़ क्यों देख रहे हो, वीक पोर्शन पे ही सारी नजरें गड़ाए क्यों बैठे हो। अगले आपके पास आगे भी तो क्वेश्चन है, जितने बचे हुए हैं उस पर फोकस करो। तो अगर आपके अंदर सेल्फ डाउट होगा तो आप क्या करोगे, इस एक क्वेश्चन से पूरे आगे पेपर की टोन सेट कर लोगे, नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा। पर अगर आपके अंदर विश्वास हुआ, अगर अभी आपने ये नेगेटिव थॉट्स अपने दिमाग में नहीं आने दिए, रोज के टारगेट के हिसाब से अगर आपने पढ़ाई करी, तो वो क्वेश्चन देख के बोलोगे चल कोई बात नहीं, तू नहीं हुआ तुझे तो मैं सेकंड राउंड में देख लूंगा, अभी देख मैं अगले क्वेश्चन पे जाता हूं। आपके दिमाग को आप दोनों तरीके से ट्रेन कर सकते हो। थोड़ा सा भी नेगेटिव होते ही सब कुछ छोड़ने भागने लग जाए आपका दिमाग, और दूसरा थोड़ा सा नेगेटिव हुआ कोई दिक्कत नहीं है, आगे वाला क्वेश्चन है करूंगा, फुल मार्क्स मेरे को वैसे भी नहीं लेके आने हैं। तो आप आज के बाद 150 नंबर ला रहे हो कि 180 नंबर ला रहे हो अपने एक्चुअल के एग्जाम में, ठीक है, वो आपके माइंडसेट पे डिपेंड करेगा। इस पे डिपेंड करेगा कि क्या आपने अगले सातों दिन का हर एक सेकंड ऑप्टिमल तरीके से यूज किया है क्या, अपना बेस्ट दिया है क्या। यहां से दो रास्ते फट रहे हैं हमेशा की तरह, एक आप इन फालतू की नेगेटिव बातों में घूमते जाओ घूमते जाओ, दूसरा आप अपने टारगेट की तरफ बढ़ते जाओ बढ़ते जाओ बढ़ते जाओ। रोज रात को सोने से पहले, अभी भी जितने भी दिन बचे हैं पूरे दिन भर का टारगेट बना लो, और जब भी आपका दिमाग फालतू की बातें कर रहा है वो टारगेट को देख लो। दिमाग ने फालतू की बात करी टारगेट को देख लो, दिमाग ने फालतू की बात करी टारगेट को देख लो। तो टारगेट दिखते आपको लगेगा यार ये भी बचा है, ये भी बचा है, ये भी बचा है, ये भी बचा है, ये भी बचा है। जब तक रात हो जाएगी, रात को दिमाग बोलेगा यार अब चल सोते हैं, क्योंकि आप कल का टारगेट फिक्स करके बैठे हो। अभी रैंडमली अगर आपने तैयारी करी ना तो मरना निश्चित है। ये फिक्स कर लो कौन सी तारीख को टेस्ट होगा, उस तारीख को टेस्ट भी देना है, कौन कौन से चैप्टर आज खत्म करूंगा, कौन कौन से चैप्टर आज खत्म करूंगा, आज इतनी इतनी प्रैक्टिस करूंगा। अपने दिन भर में फ्री time मत छोड़ो, उस फ्री time में नेगेटिव विचार ही आएंगे, दिमाग तो ऐसा ही है। अपने दिमाग को पॉजिटिवली एनफोर्स करो। आपके पास इसके अलावा और कोई time नहीं है, तो या तो नेगेटिव सोच के वेस्ट कर लो, या फिर अपनी बेस्ट देके पढ़ाई करके अपने 4, 5, 10, 20 नंबर इंक्रीज कर लो, 5, 6, 10 हजार, 20 हजार रैंक इंक्रीज कर लो। ऑप्शन आपके ही हाथ में है। और जैसा हम हमेशा बोलते हैं, उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाए। और वैसे भी ये तो सिर्फ पहला पहाड़ है, ठीक है, इसके बाद हमको और पहाड़ पे चढ़ाई करनी है, आगे जाके आते जाएंगे, JEE main 2, board, JEE advance, ठीक है, ये रुकेगा नहीं सिलसिला। और अगर आपने देखो एक फायदा और बताता हूं, अगर आपने ये 7 दिन बहुत लग के मेहनत कर ली, या जितने भी आपके दिन बचे एग्जाम में उतनी लग के मेहनत कर ली, तो उसके बाद वाला एक महीना उसकी चांसेस बढ़ जाएगी कि आपका इंप्रूवमेंट होगा, क्योंकि आपको समझ में आ जाएगा कि अगर मैं मेरे बचे हुए दिन में एकदम फोकस करके बिना नेगेटिव सोचे प्रिपरेशन करता हूं तो इसका रिजल्ट इतना अच्छा आता है। आपके दिमाग को एक पॉइंट मिल जाएगा याद रखने के लिए कि भाई ये सब फालतू की चीजें मत सोच, ऐसा वैसा, ऐसा होगा क्या, वैसा होगा क्या, जो होना है वो वैसे भी होगा, आपके हाथ में सिर्फ मेहनत करना है।
ठीक है, तो आज से लग जाओ, अभी से नीचे कमेंट में डालो कि सर मैं आपसे वादा करता हूं कि अपने साथ 10 दिन जितना भी एग्जाम में आपका बचा हुआ है, बिना कुछ नेगेटिव सोचे जितनी मेरे अंदर ताकत है उतनी मेहनत करूंगा। I promise लिख के नीचे डालो, सबके कमेंट्स में देखने वाला हूं। ठीक है, तो आप रेडी हो? ये 7 दिन 10 दिन दुनिया बदल सकते हैं, बहुत बड़ी ताकत होती है इतने time में। रोज का 1 घंटा आप नेगेटिव सोच के वेस्ट कर सकते हो, या वो 1 घंटा आप एक चैप्टर रिवाइज कर सकते हो, 4 नंबर बढ़ा सकते हो, आपके हाथ में है। अगर आपको और ऐसे Videos चाहिए और आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो यार चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करना, अपने लोगों तक फैलाना। आपके दोस्त भी परेशान हैं इस time पे, सच्चा दोस्त वही होता है जो दूसरे वाले को भी उठाता है, तो ये चीज उस तक पहुंचाओ। और अगर आपको किसी भी चीज में कुछ डाउट हो, जैसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन चाहिए हो या आपको एक्स्ट्रा टेस्ट वगैरह करने हो इस time पे, या कुछ एक छोटा सा चैप्टर का एक डाउट रह गया उसको देखना हो, तो esaral की ऐप जाके इंस्टॉल कर लो, वहां पे आपके लिए सब कुछ पड़ा हुआ है। ठीक है, ये आप करो, एग्जाम बहुत अच्छे से दो, आप फोड़ोगे, आपकी किस्मत में फोड़ना लिखा है। ठीक है, अगले 7 दिन तक पीछे पड़ जाओ, पूरी मेहनत कर डालो।
अगर आप ऐसा ही ऑसम कंटेंट और देखना चाहते हैं तो esaral के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इंडिया की टॉप मोस्ट फैकल्टी से JEE, NEET, class 10th, class 9th की तैयारी करने के लिए esaral के ऐप को इंस्टॉल कीजिए। esaral है तो सब सरल है।